मेरे चैनल पर आप सब का बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपको इस तरह का क्रोशेट डिजाइन बनाना बताऊंगे यह डिजाइन हम मफलर में बना सकते है रिवर्सिवल डिजाइन है यह देखिए इदर से ऐसा है और इस साइड से ही इस तरह से है मफलर में यह जिसे श्कारफ करेंगे लडिकियां गले में डालती है उसमें यह डिजाइन बहुत अच्छा लगए और जाली वला है यह डिजाइन देखिए इस तरह से और बनाने में बहुत यह आसानि 3 row का design नहीं 3 row में design complete हो जाता है निचे से हम ने chain लेनी है चैप्त हम ने निचे-ESS सिंगल क्रॉशट होई हमारे मैंने 30 chain लिए उसके बाद 30 single crochet की रो लिये और उसके बाद मैं इस में enough दूसरी सिंगल क्रोशर ट्रो में ये डिजाइन इस तरह से शुरू किया है ये देखिए इस तरह बनता हुआ हा रहा है ये बनाना बहुत ही आसान है और बनाने के बाद ये अच्छा भी बहुत लग रहा है तो आए इस डिजाइन को बनाना शुरू करते है आए इस डिजाइ से हमने इसमें चेन लेते हुए चलना है हम इसमें 30 काउंट ओने तक चेन बनाएंगे तो चेन बना के आपको दिखाते हूं आगे इदेखिए इस तरह से इसमें 30 चेन बनाने के बाद हमने इसमें फरस्ट ये छोड़ते हैं चेन और इससे अगली चेन में से हमने सिंगल है ऐसे और यहां से हम फिर अगला फूरी इस तरह से मॉला कर और के इंगल क्रोश्ट कर तें हुए यानि कि इसमें हमें पस कंपलेंटी नाइन ए 28 शेर का लिए अनुड़ भी कि यह देखिए हम single crochet करते हुए last में आगे हैं यहां पर भी हम एक single crochet प्रप्रेशन कर लेंगे This तरह में लेजांके प्राइब फ़ैसेमें एक chain दो वडान कर लेन है इस ते तरह से अगले वाले में सी जो हमारे single crochet इन से एक सिंगल क्रोशेट इस तरह से कर लीगे आफ हमने फाइब चेयन लेकर टो टीन चार और पांच पांच शेंडल का सिंगल स्किप करना है उस तरह से फिर से भी तो थे चार पांच पांच लेली चेन अब हम ये skip करेंगे और यहां से एक single crochet ले लेंगे अब हम 5 chain बनाएंगे, 3, 4, 5 और ये skip करेंगे, यहां से इस तरह से हमने पूरा थर्टी जो हमने single crochet किये थे इसी तरह से करेंगे, यह देखे, यह ऐसे दिखाए देंगे तो मैं यह आपको complete करके आगए दिखाते हूं यह देखे यह हम इसके last में पूंच गे हैं यहां से एक दो तीन चार पांच पांच होगे यह यहां से हमने इसको single crochet करते हैं यह देखे यह इस तरह से दिखाई दे रहा है ऐसे बना हुआ तो अब हम इसके आगए चलेंगे तीसरी रो में यहां से यहां आप देखे हमने तीसरी रो में इसकी तीन चेन लेनी है पहले दो तीन चेन ली आप देखे इसकी उल्टी सैड है यहां से हमने काउंट करेंगे यहां से चेन वान टू थ्री थर्ड चेन में से इस तरह से यहां से हमने इसको सिंगल क्रोशेट कर देना है अब हमने एक चेन लेनी है अब हमने फिर से यहां से एक दो चो यह सेंटर की तीसरी चेन है हर बारी में हम यहां से इसको सिंगल क्रोशेट करते हुए चलेंगे एक चेन लेंगे और यहां से तीसरी चेन में से इसक में से हम ने-एक सिंगल क्रोषट बना लिन एक चेन भी नें ये भी ये इच मेंगे ऑफ फिर हम ने यहां से एक 두 और ये तेन यहां इस यह हμम पूरी रोग कम्पीट करेंगे इस तरह से देकिए ऐसे ऑजिए हमार बस अब हमने यहां से एक चेन लेली मैंने अम मैं यहां से देखे एक दो और यह ती तीसरे में से सिंगल क्रोशेट एक चेन और आप आखे फिर से वैसे ही एक दो ती तीसरी चेन में से सिंगल क्रोशेट यहां से एक चेन पूरी रो इसी तरह से complete करेंगे हम तो मैं यह रो complete करके आपको यहाँ पर आके फिर आके दिखाती है यह देखिए इस तरह से मैं इसको बनाते हुए यहाँ आगी हूँ यहाँ पर देखिए यह इस तरह दिखाए दे रहा है तो यहाँ पर अब हमने क्या करना है यह single crochet कर लिया मैंने इसमें से एक मैं यहाँ से मैं एक chain लोंगी इस तरह से आप मैंने एक double crochet लेना है बल देना है और यहां से यह विल मैं से एक double crochet इस्तरह से कर देदे लिया यह देखिए इह विल में आप आपaros अब हम घूम जाएंगे आप देखे हमने क्या करना है कि यहां से हमने एक chain लेनी है chain ली यह जो हमने एक double crochet लिया था इसमें से हमने एक इस तरह से double crochet लेना है single crochet लेना है सोरी क्योंकि अब यह हमारे first row repeat है तो यहां से एक हमने जो chain space है यहां से हमने एक single crochet लेना है एक यह जो आगे हमारा single crochet है इसमें से एक single crochet लेना है आगे हमने जो हमारा chain space है उसमें से एक single crochet लेना है यानि कि पूरी row हमने single crochet की complete करनी है हमारे पास यहाँ पे इस row में 30 single crochet थे तो हमारे पास यहाँ पे भी 30 single crochet ही होने चाहिए तो यह ध्यान रखना है हमने तो इसको repeat करना है इस तरह से देखे, यहां से भी single crochet और यह chain space है जो उसमें से भी हमने single crochet लेते हुए चलने हैं, आगे पूरा आगे इसी तरह से repeat करते जाना है, यह यह ऐसे, आप चाहें तो इसी इस से आगे से आप इसमें दूसरा color चुरू कर सकते हैं, चाहें तो इसी color से आप इसे jacket में बना सकते हैं यहां से ऐसी इस तरह से देखिये बहुत ही easy चार लाइन का डिजाइन है और यह इस तरह से दिखाए देगा अभी single crochet की रोह आगए हमर पस जो हमारा बेस लाइन से आग़े था थी लाइन अब हमने फिर से वही करना है एक सिंगल क्रोशेट और लेते हुए और फिर से हमने इसी तरह से यह डिजाइन को रिपीट करते जाना है तो यह रिपीट है जी इसमें तो मैं थोड़ा सा बड़ा बना के आपको फिर दिखाते हूं कैसा दिखाए दे रहा है यह देखिए जब हम इसे रिपीट में ऐसे इस तरह से बनाते जाएंगे तो यह डिजाइन उमारा ऐस तरह से दिखाएदेगा और इसमें हमने नहीं हमने जोडा हुआ है और तो हमने जोड़ाए पर स्ञेइन हैं को असान लगएगा और पसंद आएगा मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद